हेलो दोस्तों, स्वागत है Boxer Education यूट्यूब चैनल में। आज इस क्लास में बिहार एसएससी के लिए रुक्मणी पब्लिकेशन का वॉल्यूम 3 के प्रैक्टिस सेट 6 देख रहे हैं, जो बिहार एसएससी के लिए काफी महत्वपूर्ण है। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। चलिए शुरू करते हैं प्रथम सवाल से। भारत के किस राज्य में एल्युमिनियम प्रगलन संयंत्रों की संख्या सबसे अधिक है? तो यह उड़ीसा में सबसे अधिक है। सेकंड प्रश्न, मध्य अक्षांश मरुस्थल 35 डिग्री और डायस उत्तर और दक्षिण के बीच पाए जाते हैं, जो उपोष्णकटिबंधीय उच्च दाब वाले क्षेत्रों के ध्रुव की ओर है, तो यह 40 डिग्री। थर्ड प्रश्न, 2014 में सूक्ष्म ऋणदाता बंधन फाइनेंशियल सर्विसेज, जिसका मुख्यालय डायस में है, को आरबीआई द्वारा एक यूनिवर्सल बैंक शुरू करने के लिए संवैधानिक मंजूरी दी थी। तो कौन है दोस्तों? संवैधानिक मंजूरी कोलकाता ने दी थी। चौथा प्रश्न, मुंडारी नृत्य का संबंध किस भारतीय राज्य के आदिवासी समुदाय से है? तो यह झारखंड समुदाय से है। पांचवा प्रश्न, दक्षिण भारत में मंदिरों के प्रांगण में बने उच्च द्वारों उच्च द्वारों को डायस कहा जाता है, तो उच्च द्वारों को गोपुरम कहा जाता है। छठा प्रश्न, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद जबरन श्रम को प्रतिबंधित करता है और शोषण को रोकता है? तो क्या है दोस्तों? यह अनुच्छेद 23 है। सातवां प्रश्न, बैंकिंग एजेंट के रूप में नियुक्ति की गई महिला एस एच जी सदस्यों को डायस कहा जाता है। तो एस एस एच जी सदस्यों को बैंक सखी कहते हैं। आठवां प्रश्न, नवाडा के मुख्य रूप से छोटे और सीमांत किसानों और काश्तकार किसानों की ऋण आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए 2004 से 5 में डायस नामक एक विशेष पायलट परियोजना शुरू की थी। तो विशेष पायलट परियोजना जेएलजी के द्वारा शुरू की गई थी। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर अवश्य करें। हम सिर्फ gk gs का अध्ययन कर रहे हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन कथन सही नहीं है दोस्तों?
बताइए दोस्तों कौन सा कथन सही नहीं है? तो झारखंड में सरुल उत्सव मनाया जाता है, यह कथन सही है। सॉरी दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सही कथन बताना बत, बताना है। झारखंड में सरुल उत्सव मनाया जाता है और सरुल उत्सव के अवसर पर साल वृक्ष की फूल एकत्र कर देवताओं को भेंट करते हैं, यह भी सही है। साल वृक्ष के फूल भूमि में उर्वरता का प्रतीक होता है, यह तीनों सत्य है। दोस्तों हम सिर्फ gk gs का अध्ययन कर रहे हैं, जो हमारा नंबरिंग सही नहीं होगा, अलग अलग होगा। 26 नंबर, एक वस्तु का भार द्रव में 16 न्यूटन जिसकी विशिष्ट गुरुत्व 6 है, तो वस्तु का भार जल में क्या है? यदि वस्तु का भार वायु में 40 न्यूटन है तो कितना होगा दोस्तों? 36 न्यूटन होगा। फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर किए गए प्रयोगों का उपयोग निम्न में से अवकलन कीजिए। तो इसका अवलोकन करना है दोस्तों। जब एक प्रबल चुंबक किया जाता है तो गैल्वेनोमीटर विक्षेपण बढ़ जाता है, यह भी सही है। कुंडली में प्रेरित धारा की प्रकृति प्रत्यावर्ती धारा की है, यह भी सही है। ये कथन एक दो दोनों सत्य है। 28 नंबर, आयन में क्या समान है? इस आयन में क्या समान है दोस्तों? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इनका समान है। 29 नंबर, निम्न में से कौन सा समान वर्ग में होंगे? तो कौन है दोस्तों जो सामान्य वर्ग में होंगे? ए सी डी जो सामान्य वर्ग में होंगे। 30 नंबर क्या है दोस्तों? 30 नंबर, सूची एक को सूची दो से मिलाना है। ग्लूकोकार्टिकोइड्स को यह संबंधित है दोस्तों एडिनल कॉर्टेक्स से संबंधित है, और कैल्सीटोनिन यह थायराइड ग्रंथि से संबंधित है, एडिनिल एडिनल मेडुला से संबंधित है, बौनापन सोमेटोट्रोपिन हार्मोन से संबंधित है। इसका ए होगा। 31 नंबर, वर्ष 2022 के अनुसार किस भारतीय हवाई अड्डे पर सबसे अधिक यात्रियों और विमानों की आवाजाही थी? तो किस पर दोस्तों? इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दिल्ली में सबसे अधिक यात्रियों और विमानों की आवाजाही थी। 32 नंबर, बायोटेक्नोलॉजी विभाग के राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र हरियाणा द्वारा विकसित निम्न में से कौन सा परियोजना मस्तिष्क विकारों के प्रबंधन के लिए एक अनूठी मस्तिष्क पहल है? तो क्या है दोस्तों? स्वदेश।
तैंतीस नंबर, वर्ष 2014 में निम्न में से किस भाषा को शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया है? तो शास्त्रीय भाषा उड़ीसा को घोषित किया गया है। चौंतीस नंबर, डायस नदी ब्रह्मपुत्र नदी प्रणाली का एक अंग है। तो ब्रह्मपुत्र नदी प्रणाली का एक क्या है दोस्तों? लोहित अंग है। पैंतीस नंबर, खजुराहो के मंदिर का निर्माण किस राजवंश के शासक में हुआ था? तो इसका निर्माण चंदेल वंश के राजवंश के शासनकाल में हुआ था। छत्तीस नंबर, निम्न में से किस स्वतंत्रता सेनानी की निर्णात्मक लेखन की पहली कृति हिंद स्वराज अभी भी दुनिया भर में विवेचनात्मक रुचि का विषय है? तो यह महात्मा गांधी द्वारा हिंद स्वराज कृति लिखी गई थी। सैंतीस नंबर, स्वदेशी आंदोलन का लोगों पर सबसे अधिक प्रभाव किस क्षेत्र में पड़ा? तो यह बंगाल में पड़ा। उनतीस नंबर, विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान किस देश का है? तो यह दक्षिण, सॉरी दोस्तों, सबसे बड़ा लिखित संविधान भारत का है। उनतालीस नंबर, बुद्ध पूर्णिमा जो गौतम बुद्ध के भक्तों द्वारा मनाई जाती है को निम्नलिखित में से किस राज्य में सागा दावा के नाम से जाना जाता है? तो यह सिक्किम में। चालीस नंबर, रवि कृति ने निम्नलिखित में से किस चालुक्य शासक की प्रस्तुति की रचना की थी? तो यह पुलकेशी द्वितीय ने की थी। अंठावन नंबर, तांबे के तारों से बनी एक गोलाकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णन कर रही है, तब कुंडली में प्रेरित धारा की दिशा किस प्रकार से एक बार बदलेगी? तो यह कुंडली के प्रत्येक आधे परिक्रमण में बदलेगी। उनसठ नंबर, घरेलू प्रयोजनों हेतु एसी की आपूर्ति की आवृत्ति कितनी होती है? तो 50 हर्ट्ज होती है। साठ नंबर, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार किसी विद्युत मोटर में कुंडलित की भुजाओं में प्रवाहित होने वाली धाराओं की दिशा एक दूसरे से किस प्रकार संबंधित है? तो यह विपरीत संबंधित है।
इकसठ नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी योजना कार्यक्रम सूक्ष्म वित्त जैसी पहल से संबंधित नहीं है? तो कौन है दोस्तों? उज्जवल योजना। बासठ नंबर, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में दोहरे दंड के बारे में बताया गया है, जिसके अनुसार किसी भी व्यक्ति पर एक ही अपराध के लिए एक से अधिक बार मुकदमा न चलाया जाए और न ही उसे दंडित किया जाए? तो यह संबंधित है अनुच्छेद 20 के दो से संबंधित है। तिरसठ नंबर, दो ग्यारह जनगणना के अनुसार भारत की अघोत्तम जन्म दर क्या है? तो अशोधित जन्म दर इक्कीस पॉइंट आठ प्रतिशत है। केरल की दूसरी सबसे लंबी नदी भरतपुझा का दूसरा नाम क्या है, जो पश्चिम से बहती है और अरब सागर में गिरती है? तो यह पोनानी है। किस संगीत निर्देशक को पंचम के नाम से जाना जाता है? पंचम के नाम से आर डी बर्मन को जाना जाता है। छियासठ नंबर, वह ब्राह्मण पुजारी कौन था जिन्हें बाद में रामकृष्ण परमहंस के नाम से भी जाना जाने लगा? तो रामकृष्ण परमहंस के नाम से गदाधर चट्टोपाध्याय के नाम से जाने लगा, जाना जाता है। सड़सठ नंबर, उन्नीस सौ अट्ठाईस से उन्नीस सौ अस्सी के बीच भारत ने ओलंपिक में कितने स्वर्ण पदक जीते थे? तो यहाँ आठ स्वर्ण पदक जीते थे। अड़सठ नंबर, भारतीय संविधान में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान डायस से लिया गया है, तो यह संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। उनहत्तर नंबर, भारत के सबसे उच्च जलप्रपातों में से एक जोग जलप्रपात किस नदी का महाजलप्रपात है? तो यह शरावती नदी का। अगला प्रश्न, निम्न में से वो कौन सा कारण नहीं है जिस वजह से अंतिम वस्तुओं को ऐसा कहा जाता है? तो अंतिम वस्तुओं को इसका उपभोग सबसे आखिरी में किया जाता है। छियासी नंबर, आधुनिक आवर्त सारणी में फास्फोरस को कहाँ रखा जाता है? तो फास्फोरस को पंद्रहवें समूह और तीसरे आवर्त में रखा जाता है।
तत्वों को उनके किस गुणों के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? तो किसके आधार पर? विभिन्न भौतिक गुणों के साथ साथ विभिन्न रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। एल्किन का सामान्य सूत्र क्या है? तो एल्किन का सामान्य सूत्र C N H two N है। नवासी नंबर, न्यूलैंड के अष्टक नियम के अनुसार इनमें से किन तत्वों के गुणधर्म समानतः समान होते हैं? तो इसके बेरिलियम और मैग्नीशियम के गुणधर्म समान होते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित धातुओं को उनकी अभिक्रियाशीलता के अनुसार सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सही क्रम क्या होगा दोस्तों? यह सेकेंड नंबर हो जाएगा। इक्यानवे नंबर, निम्न में से कौन सा पंचवर्षीय योजना के तहत किए गए कृषि से संबंधी सुधारकों में से एक नहीं है? तो कौन है दोस्तों? किराया प्राधिकरण विभाग का गठन। बानवे नंबर, भूपट्टी में खनिजों के रूप में केवल डायस कार्बन होता है, तो यह point zero point two percent होता है। भारत की भू सीमाएं कितने देशों के साथ जुड़ी हुई है? तो यह सात देशों के साथ जुड़ी हुई है। दूसरी पंचवर्षीय योजना में इनमें से किस क्षेत्र पर सर्वाधिक जोर दिया गया था? तो सर्वाधिक जोर उद्योग पर दिया गया था। जब भारत की तरह विधानमंडल के दो सदन होते हैं तो इसे डायस विधानमंडल कहा जाता है, तो इसे द्विसदनीय विधानमंडल कहा जाता है। छियानवे नंबर, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में 2002 में संशोधन किया गया था और एक खंड के को शामिल किया गया था, जिसमें कहा जाता है कि जो माता पिता या संरक्षक है उन्हें 6 से 14 वर्ष के अपने बच्चों को जैसा भी मामला हो शिक्षा के अवसर प्रदान करने होंगे। तो यह अनुच्छेद इक्यावन से ए से संबंधित है। संतावन नंबर, लोकसभा कार्यकाल तब तक भंग न हो उसकी पहली बैठक की नियत तारीख से डायस तक होता है, तो नियत तारीख से पांच वर्ष तक होता है। अंठानवे नंबर, स्टार्टअप इंडिया को डायस के अंतर्गत लॉन्च किया गया है, तो इसे वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। निन्यानवे नंबर, किशोरों को प्रतिदिन औसत मात्रा वाले कितने संतुलित आहार देने चाहिए? तो उन्हें तीन संतुलित आहार देनी चाहिए।
सौ नंबर, अंग्रेजों ने अवध पर कब्जा कर लिया था। तो अवध पर कब्जा कब किया था? अठारह सौ छप्पन ईस्वी में किया गया था। सोलह नंबर, क्या एस गुण सूत्रों वाले शुक्राणु और वाई गुणसूत्रों वाले शुक्राणुओं के बीच कोई दृश्य विभिन्नता है? तो दृश्य भिन्नता होती है। तो कैसी भिन्नता होती है दोस्तों? नहीं, उनके आकार या गतिशीलता में कोई अंतर नहीं होता है। सत्रह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा पशुजनित नाइट्रोजनी अपशिष्ट उत्पाद नहीं है? तो कौन नहीं है दोस्तों? लैक्टिक अम्ल। फेफड़ों में कुपिकाओं के होने का क्या कारण है? तो कुपिकाओं के होने के कारण पृष्ठीय क्षेत्रफल में वृद्धि होना। उन्नीस नंबर, किन अंगों में वृद्धि और विकास के पश्चात गर्भ बन जाता है? तो अंडाणु। बीस नंबर, प्रभावित लोगों की संख्या के मामले में कौन सा महाद्वीप ग्लोबल वार्मिंग से सर्वाधिक पीड़ित होगा? तो सर्वाधिक पीड़ित एशिया महासागरों के स्तर में वृद्धि होगी। अगला प्रश्न, हिटलर के किस देश पर आक्रमण के फलस्वरूप द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ? तो द्वितीय विश्व युद्ध पोलैंड। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान असत्य है? तो कौन सा मिलान असत्य है दोस्तों? यह है बी नंबर, मॉरिस की राजधानी विंडहोक नहीं होती है। तेईस नंबर, फास्टिंग फीस्टिंग शीर्षक पुस्तक की लेखिका का निम्नलिखित में से कौन है? तो इसके लेखक अनीता देसाई है। चौबीस नंबर, मई 2024 में भारतीय रिजर्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आर लक्ष्मीकांत राव को नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वुशु महासंघ ने किसे वर्ष 2023 की महिला वुशु एथलीट घोषित की है? तो इसे नारोम रोसिविना को घोषित की है। अगला प्रश्न, कंप्यूटर के संदर्भ में जीयूआई का विस्तार क्या है? तो जीयूआई का विस्तार ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है।
अगला प्रश्न, केदारनाथ यात्रा के सुचारू संचालक संचालन के लिए उत्तराखंड पुलिस द्वारा हाल ही में शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम क्या है? तो इस ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन मर्यादा है। राष्ट्रीय डेंगू दिवस 2024 का विषय क्या है? इसका विषय डेंगू की रोकथाम सुरक्षित कल के लिए हमारी जिम्मेवारी है। अगला प्रश्न, किस देश ने पहली बार सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी 2024 का खिताब जीता है? तो यह इंडोनेशिया का जीता है। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर अवश्य करें। अगला प्रश्न, वर्ष 2024 में रतन टाटा को किस सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो रतन टाटा को किस मानवतावादी सम्मान 2021 और पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल पुरस्कार, ये दोनों से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न, तिलचट्टों में श्वसन डाइस के माध्यम से होता है? तो तिलचट्टों में श्वास रंध्रों के द्वारा होता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो कौन कथन सही नहीं दोस्तों? यकृत और अग्नाशय का स्राव आमाशय में आमाशय में जाता है, यह कथन असत्य है। अड़तालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन से ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया के उदाहरण है? तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया के उदाहरण कौन है दोस्तों? बुझा हुआ चूना बनना, प्राकृतिक गैस का जलना और श्वसन, ये तीनों ही ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण है। अगला प्रश्न, प्राकृतिक स्रोत और अम्ल से मिलाना है। तो क्या हुआ दोस्तों? सिरका संबंधित है एसिटिक अम्ल से और टमाटर ऑक्जेलिक अम्ल, संतरा साइट्रिक अम्ल से संबंधित है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी विश्व के सबसे लंबे वृक्षों की प्रजाति है? तो सबसे लंबे वृक्षों की प्रजाति रेड वुड है। धन्यवाद दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें।